वेलकम बैक टू रिलाइवल मोटर्स और आज जो गाडी का रिव्यू हम करने जा रहे है यह है यह जी रोस्टर इससे पहले हम ने इसका ओनर्शिप रिव्यू देखा आज हम इसका टेस ड्राइब वीडियो देखने वाले के चलने में कैसी है और इसका पिक अप और इसका प अब बढ़िया आपको इसमें मिलते हैं और एक तेर आके हो जाए और बाती पार्ट पीछे तो चलिए आ जाए इसका टेस राइड लेते है यह अभी हमारे दोस्ते पिछले एक महीना पहले ही लिए और ये गाड़ी उनको तीन लाग रुवे में पढ़ गई और अब भी फार्री अगाए तो आप तो इसका पृइए और आप देखने वाले के चलने वे कैसी हिसका टॉफ स्विट इतना जाता है साफ इतना लाइं तो नहीं जाएंग आप किर अब यह हम उतना प्रिबेर नहीं है और यह नहीं बढ़िया आ है इसका जो पीर टायर का वो काफी मलबूत है और बहुत अच्छे से एक इसका रोल प्रिजेंस की बात करूम है तो जब हम इसको यहां ले आए थे तो काफी सारे लोग हमसे भी पूछे थे के भाई का प्लीकिने में लिख एसकी है गाडी चलने में ज़ने में कई सारे लोग को इसका राइप भी दिय जाएंगा तो उसके बाद में हम थोड़ा इसको आइस बीप में थोड़ा क्राय करके देखते हैं तो करें तो करें तो करें करें है अनले और मिलकी में आपक हमें आपक पाड़ा नीकोर भी पेघियों सब्सक्राइब कर objetivo है यज़िए है यह तो कि आसे अफिक्यों चुद्प कर देखे आता वंकर आपकोरapa कि इंदे ऑगएंग ज्टसान ए डरे मिल जा अनटाता है प्रंट अ रियर में डिसक्रीय कि इसके माइलेज की बात करूँ तो सिटी में आए को निकाल के दे लिए साटीफाय का माइलेज और अगर आप सिटी को हाईवे पर इसको ड्राइब करते हैं तो यह आपको देती हैं तकरीबन 40 या 14 542 का माइलेज तो खाफी बढ़ी आए कि के साफ से और वाइब्रेशन जैसे के अभी हम 80 की स्पीड में कारी राइट करके देखा लेकिन वाइब्रेशन विर्कूल भी है इसमें और इसका जो सिटिंग केपैसिटी है यादि जो सिटिंग का कमफर्ट है कमफर्ट की बात करूं है ताकि बढ़िया है और जो बॉडी पैन वागे रहा है इसमें मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ इना बॉडी पैन खास होगा अगर आपनी को भी ये वीडियो पतान आ रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्क्राइब जरूर करें और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए आपने के लिए सब्सक्राइब करें और साथी तैल आइकोन भी दबादें